नमस्कार, मैं हूँ Purushottam Agrawal और किताब के इस एपिसोड में हम हैं शिमला की इस शानदार सर्दी और गुनगुनी धूप में डॉक्टर Manindra Thakur के साथ, जो जेएनयू में political science के अध्यापक हैं और भारतीय राजनीतिक व्यवस्था और भारतीय राजनीतिक चिंतन पर जिनका काम है और जो एक पब्लिक इंटेलेक्चुअल भी हैं। आज हम जिस किताब पर बात करने जा रहे हैं वो Francis Fukuyama की नवीनतम पुस्तक है political order and decay. Francis Fukuyama American राजनीति शास्त्री हैं और वो दुनिया भर में चर्चा में आए उन्नीस सौ बानवे में प्रकाशित अपनी पुस्तक end of history and the last man के कारण। पिछले 20 साल में फुकुयामा की समझ में ऐसा प्रतीत होता है कि कुछ बदलाव आया है। इस नई किताब में जो असल में उनके एक महत्वाकांक्षी अध्ययन का दूसरा हिस्सा है, और ये अध्ययन गवर्नमेंट का अध्ययन है, शासन व्यवस्था का। इसका पहला हिस्सा 2011 में छपा था और ये दूसरा हिस्सा है।
अमेरिकी राजनीति शास्त्री Francis Fukuyama की किताब political order and political decay में अमीर गरीब से लेकर मालिक मजदूर और पूंजीवादी लोकतंत्र से लेकर मार्क्सवादी साम्यवाद व्यवस्था के नफे नुकसान का बखूबी आकलन है। 2014 में सामने आई political order and political decay शासन व्यवस्था के महत्वाकांक्षी अध्ययन का दूसरा खंड है, जबकि इसका पहला खंड the origins of political order नाम से 2011 में प्रकाशित हुआ। इस अध्ययन में Francis Fukuyama की मुख्य जिज्ञासा ये है कि सभी देश डेनमार्क जैसी शांतिपूर्ण, समृद्ध, समावेशी और ईमानदार व्यवस्था कैसे स्थापित कर सकते हैं और पश्चिमी प्रकार का लोकतंत्र दुनिया के दूसरे हिस्सों में कामयाब क्यों नहीं हो पाया। वे इन जिज्ञासाओं के समाधान के लिए राज्य सत्ता निर्माण, कानून के राज और उत्तरदायी सरकार के विकास का अध्ययन पश्चिम, भारत, चीन और इस्लामी दुनिया के संदर्भ में करते हैं। फुकुयामा का मानना है कि आदर्श सामाजिक जीवन की जरूरत पूरी करने के लिए ही राजसत्ता, कानून के राज और उत्तरदायी सरकार की अवधारणाओं का विकास हुआ है।
इन तीनों तत्वों के परस्पर संतुलन से ही कोई देश डेनमार्क की ओर जा सकता है। ये संतुलन फ़िलहाल अपने आदर्श रूप में कहीं नहीं है। अमेरिका तक में वीटोक्रेसी स्थापित हो गई है तो भ्रष्टाचार ने लाबिंग के रूप में वहाँ सामाजिक रूप से सम्मानित रूप हासिल कर लिया है। वैश्वीकरण ने कई देशों में ऐसा मध्य वर्ग पैदा किया है जो जवाबदेह सरकारों की गैर मौजूदगी से दिनों दिन बेचैन होता जा रहा है। लोकतंत्र ऐसे मध्य वर्ग को कुछ जगह देता है, लेकिन तानाशाही समाजों में समस्या अंदर ही अंदर और गंभीर हो रही है। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति रोनाल्ड रीगन के सलाहकार और बुश समर्थक रहे Francis Fukuyama की पहचान उन्नीस सौ बानवे में प्रकाशित हुई उनकी पहली किताब the end of history and the last man से मिली। एंड ऑफ़ हिस्ट्री लिखते समय फुकुयामा अमेरिका और यूरोपियन यूनियन के मॉडल को लेकर बहुत उत्साहित थे, लेकिन political order and political decay की किताब में इस मॉडल को लेकर उनके उत्साह में कमी आई है। बेहतर सेवाओं की हड़बड़ी और सरकार के प्रति अविश्वास की वास्तविकता को स्वीकारते हुए भी एनजीओ, आउटसोर्स और नेटवर्किंग के कारण राजसत्ता की संप्रभुता का कमज़ोर पड़ना उन्हें चिंताजनक लगता है।
इस किताब के तर्क बहुत महत्वपूर्ण है। किताब बहुत ही व्यापक फलक पर लिखी गई है, बहुत विद्वतापूर्ण ढंग से लिखी गई है और इसलिए हमने सोचा कि इस किताब पर बातचीत की जानी चाहिए। हमारे साथ Manindra Thakur हैं, हम शिमला में हैं, शिमला के डिप्टी मेयर हमारे साथ मौजूद हैं, शिमला के अध्यापक और प्रोफेसर हमारे साथ मौजूद हैं और बेशक शिमला के जिज्ञासु नौजवान मौजूद हैं जो इस कार्यक्रम के दूसरे हिस्से में हमसे बात करेंगे। अभी मैं बात शुरू करता हूँ, मेरे साथ जो हमारे मित्र मणिंद्र जी मौजूद हैं। मणिंद्र, क्या लगता है आपको इस किताब की हमारे जैसे समाजों के लिए कोई प्रासंगिकता है या हम केवल इसमें एक एकेडमिक इंटरेस्ट ले रहे हैं?
नहीं, मुझे लगता है कि हमारे समाज के लिए बहुत प्रासंगिकता है इसकी। पहली प्रासंगिकता तो ये है कि ये हमें भी एक अंतर्राष्ट्रीय जगत में जगह देकर नई दृष्टि डेवलप करने की कोशिश करता है। हमें ये बतलाता है कि हम कोई आइसोलेटेड थर्ड वर्ल्ड कंट्री नहीं है, बल्कि एक बड़े विकास के हिस्सा में हैं।
तो पहले खंड में भारत के बारे में बहुत लंबा इन्होंने लिखा है,
बहुत लंबा लिखा है और चीन, भारत और तमाम देशों को एक साथ लेकर इस्लामिक दुनिया के बारे में।
इस्लामी इस्लामी दुनिया के बारे में।
ये जो फलक इनका इतना विस्तृत है, इस फलक के कारण हमें, मुझे जवाहरलाल नेहरू की discovery of glimpses of world history याद आती है, जिसने पहली बार भारत को ये बताया कि आप एक बड़े इतिहास के हिस्सा हैं। इसी तरीके से किताब ने हमें बताया कि राजनीतिक इंस्टीट्यूशंस का जो विकास हुआ है वो कोई आइसोलेटेड विकास नहीं है, उसके अपने डायलॉग्स हैं, उनका अपना रिलेशनशिप है।
इसमें मुझे एक चीज़ जो बहुत रोचक लगी, और चूँकि भारतीय राजनीतिक चिंतन पर आपने खास करके काम किया है और मेरी भी उसमें काफ़ी दिलचस्पी है, मुझे इस किताब का एक ऑब्जर्वेशन बहुत मार्के का लगा। उन्होंने लिखा है कि भारत में जो रूल ऑफ लॉ डेवलप हुआ अपने ढंग से, वो इसलिए हुआ कि राज्य सत्ता अलग थी और धर्म सत्ता अलग थी, और इसलिए जो राज्य सत्ता थी उस पर उन्होंने शब्द का इस्तेमाल किया है प्रीस्टली क्लास, और उसमें उदाहरण दिया है कि जैसे बाकी लोगों के प्रसंग में ब्राह्मण, तो अशोक जैसे राजाओं के प्रसंग में बौद्ध पुरोहितों का और इस्लामी राजाओं के प्रसंग में इस्लामी पुरोहितों या मौलवियों का एक प्रभाव रहता था, और इसलिए राजा या सुल्तान मनमानी नहीं कर सकता था। इससे उन्होंने तुलना की है चीन की या कंट्रास्ट किया है चीन को, और उनका कहना है कि चूँकि चीन में उस तरह का ट्रांसेंडेंटल रिलीजन नहीं पैदा हुआ, केवल सिविक रिलीजन, कन्फ्यूशियनिज्म या सिविक रिलीजन, ट्रांसेंडेंटल रिलीजन पैदा नहीं हुआ चीन में, इसलिए चीन में रूल ऑफ लॉ की परंपरा आज तक बहुत कमजोर है। ये ऑब्जर्वेशन मुझे बहुत रोचक लगा।
मुझे लगता है ये बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन है और मैं उसे आ, आ, पादरी क्लास नहीं कहूँगा या पंडित क्लास नहीं कहूँगा, बल्कि ये प्रिंसली क्लास का है।
उन्होंने प्रीस्टली क्लास का <laughs> वो अंग्रेजी में यही कहते हैं।
हाँ, लेकिन ये क्लास जो जैसे अमात्य मंडली आप कहते हैं, अमात्य मंडली एक विद्वत जन की मंडली थी जिनका अपना इंटरेस्ट इन्वॉल्व नहीं था, अपने इंटरेस्ट को मिनिमम करके फिर वो राजसत्ता को गाइड करता था।
हाँ,
ये जो एक वर्ग पैदा किया गया था जो जाति नहीं थी,
आपको ये बहुत रोचक नहीं लगता और विडंबनापूर्ण नहीं लगता है कि ऐसे समाज में आज कुछ लोगों के लिए बुद्धिजीवी होना सबसे बड़ा अपराध है?
बिल्कुल।
<laughs> बुद्धिजीवी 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 ऑलमोस्ट एक टर्म ऑफ एब्यूज बन गया है,
राष्ट्र होना अपराध हो गया है, बुद्धिजीवी होना अपराध हो गया है। एब्सोल्युटली, ये आश्चर्य की बात है। इसी समाज में जहाँ की राजा जब कभी किसी विद्वान से मिलने जाता था तो अपने रथ को दूर छोड़कर पैदल उसके आश्रम में जाया करता था। वहाँ अब ये कह रहे हैं कि यूनिवर्सिटीज़ को कंट्रोल किया जाना चाहिए,
जिसमें जिसमें एक ऋषि जो है राजा को धमका के भगा देता था कि ब्रह्म ज्ञान के चक्कर में तुम मत पड़ो, बेवकूफ़ हो जाओ यहाँ से, <laughs> और राजा चुपचाप चला जाता था।
भगा देता था। बिल्कुल, तो उस परंपरा में, बिल्कुल उस परंपरा में, और राजा उनसे पूछने जाता था कि हम क्या करें अब, किस स्थिति में हमें क्या करना चाहिए। तो उस परंपरा में मुझे लगता है कि इसको इन्होंने लोकेट किया, ये बड़ी बात है। एक एक, एक अमेरिकन स्कॉलर होके या एक जापानीज स्कॉलर जो अमेरिका में रह रहा हो, उसने इस बात को लोकेट किया है, ये मुझे लगता है एक महत्वपूर्ण ऑब्जर्वेशन इनका है।
मणिंद्र, मुझे इसमें एक चीज़ और याद आती है। असल में हम लोग, हमारे समाज की कई समस्याओं में से एक ये भी है कि हम अपने समाज के बारे में ट्रांसलेटेड कैटेगरीज में बात करते हैं, और जिसमें सेकुलरिज्म को जैसे आप ले लीजिए, सेकुलर का सीधा मतलब होता है लौकिक, और हमारे यहाँ, मैं काव्य शास्त्र का विद्यार्थी हूँ और उसके बाहर भी लौकिक और अलौकिक के बीच में एक चीज़ लोकोत्तर होती है। तो जिसको ये ट्रांसेंडेंटल रिलीजन कहते हैं फुकुयामा, उसको मैं कहूँगा लोकोत्तर कल्पना धर्म की, जो केवल अलौकिक नहीं है और जो केवल लौकिक भी नहीं है। और इसलिए जो रूल ऑफ लॉ की बात ये कर रहे हैं कि रूल ऑफ लॉ की परंपरा भारत में इसलिए बन सकी और डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस की, क्योंकि यहाँ ये एक ट्रांसेंडेंटल रिलीजन की परिकल्पना मौजूद थी।
लेकिन मुझे ये बताइए कि ये जो सारा तर्क है और जो दरीदा का जो इस पर आरोप है, और दरीदा उस समय ठेठ मार्क्सवादी नहीं थे, पारंपरिक मार्क्सवादी नहीं थे, वो तो उत्तर आधुनिकता के प्रवर्तक माने जाते हैं, उत्तर आधुनिकतावाद, हाँ, क्रिटिक थे वो मार्क्सवाद के।
क्रिटिक माने जाएंगे एक्चुअली।
लेकिन उनके इस उनकी इस बात में दम नहीं लगती आपको कि इस किताब का सारा लुब्बो लुबाब ये है कि कि पूंजीवादी लोकतंत्र का कोई विकल्प ना है ना हो सकता है?
मुझे लगता है इस किताब का ये इंटरनल कॉन्ट्रडिक्शन भी है। एक तरफ जो बड़े फलक को इन्होंने देखने की कोशिश की है, उसमें ये बार बार इस बात पर आते हैं कि पूंजीवाद की समस्याएं क्या हैं। जैसे कहते हैं कि लॉबिंग बहुत डेवलप हो गया है, कुछ आउटसोर्सिंग हो गया है, state is outsource outsource हो गया है, state sovereignty out, word he uses, sovereignty outsource हो गया है।
आउटसोर्सिंग अमेरिका में security security outsource की जा रही है, हाँ हाँ, सॉवरेंटी।
तो ये क्रिटिक भी कर रहे हैं बहुत ज़्यादा और कह रहे हैं कि जैसे इंस्टीट्यूशंस रिजिड हो गए हैं, लेकिन आखिरी में किताब के आते आते इनका वो जो पूंजीवादी आस्था है उनकी, वो निकल के आने लगती है।
लेकिन वो आस्था क्या हम उसको निराधार कह सकते हैं? सोवियत संघ और चीन, देखिए चीन फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पजेज आज कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है और एक अथॉरिटेरियन पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है। सोवियत संघ का विघटन हो चुका है। ऐसे में क्या फुकुयामा की ये मान्यता, ये आस्था निराधार है कि पूंजीवादी लोकतंत्र ही एंड ऑफ हिस्ट्री है?
मुझे लगता है कि इसमें जांचने की कोशिश करनी चाहिए कि पूंजीवादी व्यवस्था लोकतंत्र का इंटरनल कॉन्ट्रडिक्शंस क्या है और उसका अपना डायनेमिक्स किधर इसे ले जाएगा। पूंजीवादी लोकतंत्र और जो मार्क्सवादी साम्यवाद था, ये दोनों ही Industrial Revolution के प्रोडक्ट्स थे। अब समय उसे आगे जाने का शायद हो रहा है। एक और जापानीज फिलोसफर हैं कोजिन करातानी, उन्होंने इस बात को बड़ा इस बात का जिक्र किया है कि किस तरीके से जापान में भी अब नए तरीके से लोग सोच रहे हैं कि सामाजिक व्यवस्था में बदलाव आना चाहिए।
हाँ, हाँ, हाँ। नहीं, ये चर्चा तो देखिए चालीस पचास साल से चल रही है। वो एल्विन टॉफलर की जो किताब थी the third wave, उसमें वो पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी की बात करते हैं और उस किताब का एक चैप्टर है जिसका शीर्षक मैं कभी भूल ही नहीं सकता, गांधी विद सैटेलाइट्स। और उनका आशय ये है कि गवर्नमेंट लोकल होनी चाहिए और स्टेट का ये जो नेशन स्टेट का जो इतना ये है, ये सब धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगा। और टाफलर ने ये बात यूरोपियन यूनियन के गठन के वर्षों पहले कही थी।
बिल्कुल, बिल्कुल।
और यहाँ मैं फिर इस किताब पर लौटता हूँ। इस किताब में एक और ऑब्जर्वेशन मुझे बहुत रोचक लगा। इस किताब में जो जिसकी बात हम कर रहे हैं पॉलिटिकल ऑर्डर एंड डिके की, इसमें एक ऑब्जर्वेशन मुझे और बहुत रोचक लगा मणिंद्र, कि यूरोपियन यूनियन इसलिए कामयाब है और वो शायद ज़्यादा उपयुक्त मॉडल है फुकुयामा के लिए, क्योंकि फुकुयामा को मैं अगर उद्धृत करूं कि यूरोप के विभिन्न राष्ट्रों ने अपनी राजनीतिक संप्रभुता का स्वेच्छा से परित्याग किया है, खुद छोड़ा है उसको, ताकि राष्ट्रवाद के जहर से मुक्ति मिल सके। ये बहुत बहुत ही मार्मिक ऑब्जर्वेशन है।
ये बहुत ये बहुत बहुत
मतलब the states in Europe have surrendered their sovereignty willingly to defang nationalism, राष्ट्रवाद का जहर निकालने के लिए। ये बहुत ही मार्मिक ऑब्जर्वेशन है
बिल्कुल पुरुषोत्तम जी, बिल्कुल पुरुषोत्तम जी, मुझे लगता है कि ये राष्ट्रवाद का जहर जिसको इन्होंने कहा है यूरोप के संदर्भ में, वो अभी जहर फैलता ही जा रहा है समाज में, और ये राष्ट्रवाद धीरे धीरे वो आइडेंटिटी Politics का रूप कई जगह पर ले रहा है, जो सब नेशनलिज्म जिसको कहते हैं।
यूरोप के संदर्भ में।
तो उससे निकलने के बिना, निकले बिना इस तरह की विश्व की कल्पना नहीं की जा सकती है जो शांतिपूर्ण विश्व हो। ये तो बिल्कुल ही लगता है। और जिस तरीके से अभी आर्म्स डेवलप किया है मैस किलिंग के लिए, वो जितना सस्ता हो जाएगा, यदि इस जहर को नहीं निकाला गया तो सिविलाइजेशनल क्राइसिस हो सकता है हमारे लिए।
नहीं, लेकिन इसमें फिर एक समस्या है मणिंद्र, राष्ट्रवाद की इतनी कठोर आलोचना यूरोप के संदर्भ में समझ में आती है, क्योंकि दूसरा महायुद्ध उन लोगों ने देखा, पहला देखा, और वो इस बात पर खुश हो सकते हैं कि फ्रांस और जर्मनी जो एक दूसरे के जानी दुश्मन थे, आज उनके बीच में सीमाएं नहीं है, करेंसी एक है, सब कुछ एक है। लेकिन क्या जो पोस्ट कॉलोनियल सोसाइटीज हैं, भारत जैसा समाज है या और दूसरे समाज हैं अफ्रीका और लैटिन अमेरिका के, उनके प्रसंग में भी आप राष्ट्रवाद के बारे में इतना कठोर ओपिनियन रख सकते हैं?
नहीं, मुझे लगता है
राष्ट्रवाद वहाँ अभी भी एक समाज के लोकतांत्रिकरण के लिए जरूरी नहीं है।
पुरुषोत्तम जी, मुझे लगता है कि जो रोल राष्ट्रवाद को प्ले करना था इन जगह पे, वो हो चुका है। और अब ये जिसे आप जहर जिसे कह रहे हैं, फुके कह रहे हैं, उस तरफ <laughs> गंभीर हो गया।
फुकुयामा कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा हूँ, आजकल मामला बहुत गंभीर है।
मुझे लगता है ये मामला उस तरफ, ये मामला उस तरफ बढ़ सकता है।
फुकुयामा कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा हूँ।
और इसीलिए इस समय सचेत होने की ज़रूरत है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि अस्मिता का इतना बड़ा क्राइसिस लेके हम हमेशा सर पे चलते रहें कि हम इस बात को भूल जाएं कि हम दूसरे मानवीय समाज से संबंध बनाना चाहते हैं।
नहीं, फिर इसमें एक बात और जुड़ती है, और इसमें फिर एक बार हम फुकुयामा ने पुराने भारत की बात की है, खैर आधुनिक भारत की भी थोड़ी बहुत चर्चा की है, लेकिन इस बात पर सचमुच हम गर्व कर सकते हैं कि हमारा राष्ट्रीय आंदोलन केवल एक अस्मिता का आंदोलन नहीं था, वो एक नैतिक आंदोलन था। और इसीलिए हमने राष्ट्रवाद की जो परिकल्पना स्वीकार की उसमें आपके वंश का, आपके ब्लड का कोई रोल नहीं था। हमने एक लोकतांत्रिक और संवैधानिक राष्ट्रवाद की परिकल्पना स्वीकार की है। लेकिन फुकुयामा की ये क्रिटिक मुझे सचमुच थोड़ी सी आत्यंतिक लगती है, क्योंकि वो ये फ़र्क नहीं करते, कम से कम इन दोनों किताबों में जिनकी हम चर्चा कर रहे हैं और इस किताब में फुकुयामा कॉन्स्टिट्यूशनल नेशनलिज्म और रेशियल नेशनलिज्म के बीच फ़र्क नहीं करते, और ये मुझे लगता है बहुत बड़ी प्रॉब्लम है।
ये बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। ये ये बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, क्योंकि मुझे लगता है कि नेशनलिज्म के बारे में जब वो बात कर रहे हैं तो यूरोपियन संदर्भ में ज़्यादा बातें कर रहे हैं और थर्ड वर्ल्ड के बारे में उनकी समझ उसके बारे में नहीं है।
हाँ, हाँ।
लेकिन फिर भी मुझे ये लगता है कि जिस बात को यूरोप के बारे में समझ रहे हैं वो बात कहीं ना कहीं हम लोगों पर भी लागू होती है, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ पर भी लागू होती है, क्योंकि अति राष्ट्रवाद जो है वो हमारे लिए खतरनाक हो सकता
इसी तरह एक बात है जो यूरोप की समस्या नहीं है, जो हमारे जैसे देशों की ही समस्या है, और उस पर फुकुयामा ने विचार किया है। उन्होंने इस सिलसिले में ब्राज़ील और भारत को खास करके फोकस में रखा है, आपको मालूम ही है।
और उनका कहना यह है कि ये वो अर्थव्यवस्थाएं हैं जिनमें सफलता प्राप्त हुई है उस तरह के खगोलीकरण के कारण और पैसा बढ़ा है, समृद्धि बढ़ी है, और समृद्धि बढ़ने के कारण इन अर्थव्यवस्थाओं में एक मध्य वर्ग उत्पन्न हुआ है। तो जो उपलब्ध इंस्टीट्यूशंस हैं, क्योंकि किताब असल में इंस्टीट्यूशंस के बारे में, वो मैनेज नहीं कर पा रही हैं और इसलिए यहाँ इन समाजों में समस्याएं पैदा हो रही हैं।
वो उसको डाइजेस्ट नहीं कर पा, मैनेज नहीं कर पा रहा है।
डेमोक्रेटिक समाज तो फिर भी इस झटके को झेल सकते हैं, लेकिन जैसे ब्राज़ील जैसे समाज के लिए जो कि डेमोक्रेटिक है लेकिन शायद उतनी वाइब्रेंट डेमोक्रेसी ना हो, वो उसको लेके उन्हें चिंता है। और ये मुझे काफ़ी रोचक लगता है कि इस सिलसिले में फुकुयामा आम आदमी पार्टी का भी जिक्र करती है, मिडिल क्लास एस्पिरेशंस के रूप में।
हाँ, मुझे लगता है कि लेकिन ये बात साथ में ये भी कहते हैं कि जो इंस्टीट्यूशन का थियरी वो देते हैं, जो सिद्धांत वो दे रहे हैं कि इंस्टीट्यूशन कैसे इमर्ज करता है, उसमें बड़ी इंटरेस्टिंग बातें वो कहते हैं और पुरानी बातों से वो अलग हटते हैं। वो कहते हैं कि आदमी बेसिकली इंस्टीट्यूशन बिल्डर है, इंसान इंस्टीट्यूशन बनाता ही चलता है। तो तमाम ह्यूमन सिविलाइजेशन जहाँ भी रहा है उसने अपने तरीके से इंस्टीट्यूशंस बनाए हैं और ये संभव है कि इन क्राइसिस से ये आसानी से निकल सकते हैं। जो ज़्यादा डीपर क्राइसिस इनको लग रहा है वो लग रहा है ये लॉबी और कुछ कंट्रोल ऑफ the economy जो है कुछ लोगों के हाथ में हो गया है, ये इनको ज़्यादा डीपर क्राइसिस।
उन्होंने अमेरिका के लिए वीटोक्रेसी शब्द का प्रयोग किया, उनका अमेरिका अब डेमोक्रेसी से वीटोक्रेसी की तरफ जा रहा है।
बिल्कुल, अमेरिका के लिए जिन्होंने कहा, क्योंकि मिडिल क्लास का वो एक रोल समझ रहे हैं कि नए इंस्टीट्यूशंस को क्रिएट करने में भी मिडिल क्लास का एक रोल होगा, ऐसा कई बार वो जिक्र कर रहे हैं हिंदुस्तान के संदर्भ में भी और आम आदमी पार्टी के संदर्भ में भी।
आपने इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग की बात की तो इसमें फुकुयामा की एक बात मुझे और महत्वपूर्ण लगी और जो यूरोपीय राजनीतिक चिंतन के संदर्भ में महत्वपूर्ण है, उन्होंने सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी का खंडन किया है और कहा है कि सामाजिकता मनुष्य के नैसर्गिक स्वभाव में है।
बिल्कुल,
वो जो कुछ लोग, और इसमें मुझे फिर चूंकि आपसे बात हो रही है याद आता है, मुझे इसमें महाभारत में जो भीष्म का उपदेश है वो याद आता है, जिसमें जब वो राजा राजा के और राजदंड के निर्माण की बात करते हैं तो उसमें वो मनुष्य या व्यक्ति शब्द का प्रयोग नहीं करते, वो प्लूरल का प्रयोग करते हैं, प्रजाएं। प्रजाएं मत्स्य न्याय से दुखी थी और तब वो ब्रह्मा के पास गई और ब्रह्मा ने उन्हें दंड दिया और उस दंड को धारण करने वाला राजा कहलाया। Don't you think it's a very very insightful way of looking at state making?
very important, very important. और मैं वापस इस बात पे
और ये फुकुयामा जिस बात को कह रहे हैं लगभग वही बात उस प्रसंग में आती है।
बिल्कुल जो जिस नैसर्गिकता की बात कर रहे हैं, मुझे लगता है इस वक्त ये समझने की ज़रूरत है कि पश्चिमी समाज में जो सिद्धांतीकरण हुआ राज्य का, उसमें जैसे हॉब्स, लॉक, रूसो जैसे लोग लोगों ने किया, उन लोगों ने मनुष्य के बारे में जो अवधारणाएं बनाई, फुकुयामा उसका खंडन कर रहा है।
एग्जैक्टली, ये बहुत महत्वपूर्ण योगदान है इस किताब का है।
ये एक बड़ा एक बड़ा खंडन है।
बिल्कुल।
और जैसे गांधी ने पुरुषार्थ की बात की, ये चार जो हमारे नैसर्गिक गुण हैं, अर्थ, काम, धर्म, मोक्ष, जो हमारा नैसर्गिक राइट है, पुरुष, ये भी कहीं ना कहीं पुरुषोत्तम जी उस बात को ला रहे हैं कि ये उनका इंट्रिंसिक मामला है। जैसे रिलीजन के बारे में जो बात है, बड़ी महत्वपूर्ण बात मुझे लगती है, और भारत में जो सेकुलरिज्म का डिबेट है उसको इस बात से एंगेज करना चाहिए जब वो कहते हैं कि रिलीजन में कुछ ऐसी इंट्रिंसिक चीज़ें हैं जिसे हम बार बार अट्रैक्ट हो रहे हैं, जिसे आप ट्रांसडेंटल आर्गुमेंट्स भी कह सकते हैं।
नहीं नहीं, मेरा तो पूरा काम ही इस पर है। मैंने मैंने तो ये आर्ग्यू किया है कि आप मतलब ये मुझे कॉन्ट्राडिक्शन इन टर्म्स हमेशा लगता रहा है कि धर्म is a private affair.
मैं जानता हूँ बिल्कुल,
ये निजी मामला कैसे हो सकता है धर्म?
एब्सोल्युटली, बिल्कुल नहीं,
धर्म तो है ही एक सामूहिक चीज़, वो निजी तो कभी हो नहीं सकता, और इसीलिए उसकी अपील बनी रहती है।
कभी हो नहीं सकता। बिल्कुल
और आप कहते रहे कि साइंस के विकास के साथ धर्म खत्म हो जाएगा, लोकतंत्र के विकास के साथ धर्म खत्म हो जाएगा। 21वीं सदी में साइंस भी खूब है, लोकतंत्र भी खूब है, और दुर्भाग्य से धर्म भी खूब है, और बड़े खतरनाक रूप में खूब है।
बिल्कुल, मुझे लगता है जो बिल्कुल, और जो कॉन्शसनेस के बारे में अवधारणाएं साइंस में अब विकास विकसित हो रही हैं, उससे जब वापस हम इसको देखते हैं तो इनकी बात और मुझे समझ में आती है।
<laughs> तो
जो क्वांटम फिजिक्स और जो केओस थियरी वगैरह जिस तरह से आर्ग्यू करना शुरू किया है कि कॉन्शसनेस इतना इम्पॉर्टेंट है,
लेकिन एक चीज़ बताइए, एक थोड़ा मैं आपको थोड़ा शरारती सवाल आपसे पूछ रहा हूँ, चूँकि आप एक, मैं तो खैर बाहर का व्यक्ति हूँ, लेकिन आप political scientist हैं, आप डिसिप्लिन के व्यक्ति हैं। Political science के डिसिप्लिन में इस तरह के तर्कों पर क्या प्रतिक्रिया होगी या क्या हो रही है डिसिप्लिन के अंदर, यूनिवर्सिटीज के अंदर?
डिसिप्लिन के अंदर अभी भी फुकुयामा को बहुत सीरियसली नहीं लिया जा रहा है, ये बात सच है।
हाँ, इसीलिए मैंने पूछा ये सवाल आपसे।
हाँ, क्योंकि पिछली किताब
मैं मैंने एक रिव्यू पढ़ा था जो किसी किन्हीं प्रोफेसर साहब ने लिखा था, संभवतः इंग्लैंड की या अमेरिका की किसी यूनिवर्सिटी के, उन्होंने फ्रेज इस्तेमाल किया था मैवरिक Political scientist.
बिल्कुल <laughs> बिल्कुल, क्योंकि जो इनकी पहली भी किताब थी उसको भी, उसको सीरियसली सिर्फ इसलिए लिया गया, उसका क्रिटिक किया गया, उसका एक कॉन्टेक्स्ट था, सोवियत यूनियन कोलैप्स के बाद आया था।
<laughs> हाँ नहीं, वो तो
लेकिन इस किताब पे अभी भी Political scientist बहुत ज़्यादा सीरियसली इसको नहीं ले रहे हैं।
क्यों?
इसका दो कारण मुझे समझ में आता है। एक तो जो इस विस्तृत फलक है, इस विस्तृत फलक का समय गुजर गया है और Political scientist भी बड़े नैरो पिजन होल्स में बात कर रहे हैं। उस तरह की परंपरा जो कंपैरेटिव Politics ही हुआ करती थी, जिसमें आप बड़े फलक पे इंस्टीट्यूशंस को कंपेयर करके, जिसे बैरिंगटन मूर जैसे लोगों ने काम कायम किया था, वो परंपरा कम हो गई है।
तो क्या बैरिंगटन मूर को भी अब सीरियसली लेना बंद कर दिया है लोगों ने?
नहीं, वो तो खैर <laughs>
क्या अभी भी सोशल ओरिजिन्स ऑफ डेमोक्रेसी या डिक्टेटरशिप एक महत्वपूर्ण किताब नहीं है?
वो किताब महत्वपूर्ण है, लेकिन उस तरह की किताबें अब प्रोड्यूस नहीं हो रही हैं। मैं ये कहना चाह रहा हूँ, जिस तरीके से काम अभी हो रहा है वो इतना नैरो होता जा रहा है कि उस तरह की किताबें प्रोड्यूस नहीं हो पा रही हैं। इस मायने में इसको सीरियसली लेने की ज़रूरत है। भले ही इसका इतना विस्तृत फलक है, कई बार जो, जो खुद ही ये कहते हैं फुकुयामा कि मेरा फलक इतना विस्तृत है कि यदि आप बहुत माइक्रो ऑब्जर्वेशंस लाने की कोशिश करेंगे तो मुझे पता नहीं है।
नहीं, लेकिन ये तो आप एक बहुत गंभीर बात कह रहे हैं, क्योंकि चूँकि आपने बैरिंगटन मूर का नाम लिया, इसलिए बैरिंगटन मूर मेरे प्रिय लेखकों में से हैं, और उनकी जो पिछली किताब थी छः सात साल पुरानी, purity and persecution in history, तो क्या आप ये कह रहे हैं कि उस तरह के काम को, चूँकि वो भी फलक विस्तृत है, उसमें भी चीन, भारत, फ्रांस, ये तीन देश उन्होंने मुख्य रूप से लिए हैं, तो क्या उस किताब को गंभीरता से नहीं लेता आज का Political science discipline?
Barrington Moore की किताबों को तो गंभीरता से लेते हैं लोग, लेकिन मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि उस तरह का काम कम हो पा रहा है।
जिस तरह काम वो इनके इमेजिनेशन से धीरे धीरे बाहर निकल रहा है। वो पुराने ही लोग इस तरह काम प्रोड्यूस कर रहे हैं जो लंबा कंपैरिजन कर रहे हैं।
एक Political scientist के नाते, एक प्रैक्टिसिंग Political scientist के नाते और देश की एक प्रतिष्ठित यूनिवर्सिटी के अध्यापक होने के नाते, जो इस समय दुनिया भर के गलत कारणों के कारण खबरों में बनी हुई है <laughs> और जिससे संबंधित होने का सौभाग्य मुझे भी मिला है और मुझे गर्व है इस बात पर, आपको क्या लगता है कि जेएनयू जैसे डिपार्टमेंट में भी ये स्थिति है कि इन किताबों को गंभीरता से ना लिया जाए क्योंकि इनका फलक व्यापक है? क्या जेएनयू में भी यही स्थिति है?
नहीं, वहाँ जेएनयू में इसको बहुत गंभीरता से नहीं लेने का एक और कारण हो सकता है, मुझे लगता है कि जो इनकी पहली किताब थी जिसमें इन्होंने जस्टिफाई किया था अमेरिकन कैपिटलिज्म को, उसने इनके बारे में एक
नहीं, लेकिन वो तो उन्नीस सौ बानवे में आई थी, फिर उसके बाद दूसरी किताब ट्रस्ट आई थी जो कहीं ज़्यादा गंभीर किताब थी और जो असल में केवल पूंजीवाद के जस्टिफिकेशन की नहीं बल्कि एक तरह से पूरे राज्य तंत्र और समाज व्यवस्था के चलने का आधार ट्रस्ट को बताती थी, जो एक मुझे लगता है कि बुनियादी तौर से सही बात है।
हाँ। गंभीर किताब थी, एक बहुत बहुत महत्वपूर्ण किताब है वो, और उस किताब को, ट्रस्ट वाली किताब को फिर भी गंभीरता से लिया गया है क्योंकि उसमें जो आर्ग्यूमेंट उन्होंने लाया है वो सिस्टमिक क्राइसिस को शो करता है।
उसके बाद और इनकी किताबें आई हैं और फिर वही मैं कह रहा हूँ,
इस किताब में मुझे लगता है कि इतना बड़ा फलक है कि अभी कॉम्प्रिहेंड करने में लोग को लोग तैयार नहीं हो पा रहे हैं। खास करके जो लोग माइक्रो इश्यूज पे काम कर रहे हैं उन्हें लगता है कि ये हिंदुस्तान के बारे में जो बातें कर रहे हैं, जैसे जाति व्यवस्था के बारे में जो बातें ये कर रहे हैं, इससे लोग आमतौर पर लोगों को ब्राह्मणवाद नजर आएगा, आमतौर पर लोग उसे एग्री नहीं करेंगे।
ब्राह्मणवाद नजर आएगा लोगों को, उसमें ब्राह्मणवाद नजर आएगा।
हालांकि एक महत्वपूर्ण पॉइंट वो बना रहे हैं, तो महत्वपूर्ण पॉइंट ये है कि एक, एक ऐसा ग्रुप है जो सेल्फ इंटरेस्टेड नहीं है और वो राजकाज में हस्तक्षेप कर रहा है, जिसका सेल्फ इंटरेस्ट से गाइडेड नहीं है उनका निर्णय, तो ये एक महत्वपूर्ण बात है।
नहीं नहीं, वो देखिए एग्जैक्टली।
लेकिन अभी मुझे लगता है कि इस बात को लेने में लोगों को समय लगेगा। जो माहौल इस वक्त बना हुआ है उसमें अभी अभी मुझे लग रहा है कि समय लगेगा इसमें।
मैं एक बात आखिर में आपसे अब जो फिर से उस पर आना चाहता हूँ थोड़ा सा, कि इस किताब की हमारे वर्तमान राजनीतिक प्रसंग में, संदर्भ में क्या प्रासंगिकता आपको लगती है, इसके तर्कों की, इसकी चिंताओं की?
मुझे इस बहुत महत्वपूर्ण बात इसलिए लगती है कि जिस तरह से अमेरिकन पूंजीवाद की इन्होंने आलोचना की है, वो बीमारियां सब जगह आम हो गई हैं। यदि आप भारत में जिस तरह की व्यवस्था चल रही है, इसमें आप देखेंगे कि लॉबिंग का वही रोल हो रहा है, जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो रिजिड हो गए हैं, नए इंस्टीट्यूशंस की जो कल्पनाएं हो पा रही हैं, जैसे आपने देखा कि पूरा आंदोलन चला एक लोकपाल बिल के लिए और लोग उसमें कूद पड़े क्योंकि जो व्यवस्थाएं बनी हुई हैं, यदि आपको याद होगा पुरुषोत्तम जी, संसद में जो बहस हुई थी, आश्चर्यजनक बहस थी कि संसद के अंदर संसद को बचाने की बहस हो रही है।
नहीं मणिंद्र, मुझे इसमें एक चिंता जो लगती है वो ये कि हम एक ऐसे समाज में बदलते जा रहे हैं जिसे कानून बनाने का बहुत शौक है, और उनकी पालना होती है नहीं होती है इसकी कोई परवाह नहीं करता। यानी मैं जानता हूँ, मैंने कल देखा यहाँ बोर्ड लगे हुए हैं शिमला में कि पूरे हिमाचल प्रदेश में सार्वजनिक स्थानों पर धूम्रपान वर्जित है। मैं दिल्ली का नागरिक हूँ, आप भी दिल्ली के नागरिक हैं, मैं पंद्रह साल से धूम्रपान वर्जित है। कितना वर्जित है वो हम सब जानते हैं, कितने लोगों को क्या हुआ है वो हम सब जानते हैं। तो इसलिए मुझे इस किताब की जो चिंता है वो प्रासंगिक अपने देश के प्रसंग में लगती है कि हम संस्थाओं को और रूल ऑफ लॉ को गंभीरता से नहीं लेते। हमने रूल ऑफ लॉ को लगभग मजाक में बदल दिया है। आपकी क्या टिप्पणी है इस पर?
आ, मुझे लगता है कि मैं हाँ हाँ।
एक तरफ तो हमारे यहाँ वीआईपी कल्चर है, जो वर्चुअली एक ही कानून, मतलब वो हमारे ब्यूरोक्रेसी में जो कहते हैं कि you show me the man I show you the rule, तो एक तो वो स्थिति है, और दूसरे ये कानून पर कानून, कानून पर कानून, वो तारीख पर तारीख की तरह। तो ये
जो इंस्टीट्यूशनल क्राइसिस है वो मुझे लगता है कि बिल्कुल सही है। जुडिशियरी का क्राइसिस है, लेजिस्लेचर का क्राइसिस है, गवर्नेंस का क्राइसिस है। इस बारे में जो बात ये अमेरिका के बारे में भी कह रहे हैं वो हमारे बारे में भी सही है। और जो ब्राज़ील और इंडिया की तुलना ये करते हैं कि यहाँ पे जो परेशानियाँ हो रही हैं गवर्नेंस के मामले में, ये मुझे लगता है कि चिंताएं इनकी बिल्कुल सही हैं। लेकिन फिर भी मुझे ये लगता है कि जो इनका दृष्टिकोण हिंदुस्तान के बारे में अभी बना है उसमें काफ़ी कुछ ऐसी बातें हैं जिसको लेकर Political scientist इसे बहुत सीरियसली नहीं लेंगे, हिंदुस्तान पे इनके कमेंट्स को। यदि दूसरी तरफ ये देखा जाए कि एक ब्रॉड कैनवास पे इनको देखा जाए तो ब्रॉड कैनवास पे ये कमेंट्स बहुत महत्वपूर्ण हैं और बड़े इंसाइट्स इसमें हैं जिससे निकाल कर कुछ काम कर सकते
ये चर्चा जारी रहेगी। अभी फ़िलहाल वक्त है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद के हिस्से में हम और मणिंद्र साथ में हम लोग आ, बात करेंगे यहाँ मौजूद बुद्धिजीवियों और जिज्ञासु नौजवानों से।
हैं। ये समय है भारत के लिए भी एक ख़ास तरीके से अपने प्रयोग को वर्ल्ड में दिखाने का कि हमारे पास एक नया प्रयोग है जो हम दिखा सकते हैं।
स्वागत है ब्रेक के बाद, और इस हिस्से में ऑडियंस के साथ बातचीत होगी। हमारे साथ इस नगर के शिमला के डिप्टी मेयर श्री टिकेंद्र सिंह पंवार मौजूद हैं। वे सवाल पूछना चाहते हैं। पंवार साहब अपना सवाल पूछिए।
Thank you जी। uh, मैं दो सवाल को एक में कोशिश करता हूँ, तो जो ब्रॉड कैनवस आपने बात की उसमें रखने की कोशिश करूँगा, आप ही से ही पूछना चाहूँगा।
जी।
uh, क्या आपको ऐसा नहीं लगता है कि ये uh, बहुत बड़ी एक तैयारी है पूरे पूंजीवाद को डिफेंड करने की, जब डेविड हार्वे जैसे लिख रहे हैं कि लास्ट स्टेज ऑफ कैपिटलिज्म है अब ये, और टेरी ईगल्टन ने लिखा है वाई मार्क्स वाज राइट, तो और पूरा माहौल है, क्योंकि मैं अभी पेरिस टॉक्स में था जहाँ पर मुझे जिल स्टाइन जो अभी प्रेसिडेंशियल इलेक्शन लड़ेंगी, जो पूरा एक हमला है आज पूंजीवाद, जो अमेरिकन पूंजीवाद है फ्रॉम विद इन और जिस तरह वहाँ आज, क्योंकि मैं खुद डेप्यूटी मेयर हूँ, मैं खुद वहाँ बहुत क्लोजली वॉच कर रहा हूँ जो इलेक्शंस वहाँ की म्यूनसिपैलिटीज़ में हो रहे हैं न्यूयॉर्क वॉशिंगटन जहाँ पर लेबर और लेबर इश्यूज दोबारा प्रोमिनेंट होकर आ रहे हैं। तो ये जो सिर्फ एक एड्जॉर्प्शन जिसको हम कहते हैं साइंस में, कि बाहरी तत्व को ज़्यादा महत्व देना और जो कोर ऑफ कैपिटलिज्म है, जो आज जैसे मैं बहुत सहमत हूँ डेविड हार्वे से कि लास्ट स्टेज ऑफ कैपिटलिज्म है, जो डेट क्राइसिस उसका इतना बड़ा है आज कि शायद वो उससे बाहर नहीं निकल पाएगा। हालांकि पूंजीवाद हमेशा बाहर निकलता है। तो आपको क्या नहीं लगता है कि ये एक पूरी तैयारी उस उस काम के लिए भी है ताकि आइडियोलॉजिकली जो आइडियोलॉजिकली सोशलिज्म और कैपिटलिज्म के बीच में द्वंद्व था, और तब फुकुयामा ने जब किताब लिखी, और आज जो पूरा एक हमला आइडियोलॉजिकली कैपिटलिज्म पर है, वर्ल्ड कैपिटलिज्म पर, उसको डिफेंड करने के लिए विद इन सिस्टम ठीक करने की बात हो रही है।
मैं बिल्कुल मैं मैं आपसे एकदम सहमत हूँ। और लेकिन हमें ये मानना होगा, जैसे आपके सवाल में भी अंतर्निहित है, कि कैपिटलिज्म में एक अद्भुत किस्म की जिजीविषा है। तमाम सारे संकटों से पहला बड़ा संकट कैपिटलिज्म का तभी उत्पन्न होने लगा था जब मार्क्स लिख रहे थे। उसके बाद 1930 का संकट तो विश्वविख्यात, और उसके बाद अभी सब प्राइम क्राइसिस, लेकिन उससे बार बार निकलने की एक स्थिति कैपिटलिज्म की दिखती है। बाकी ये तो जाहिर है कि कैपिटलिज्म का रैशनलाइजेशन, कैपिटलिज्म को मानव इतिहास की अंतिम अवस्था के रूप में पेश करना, ये तो इस किताब का और इस तरह के सारे तर्क का प्रस्थान बिंदु है ही। और इसमें मुझे आपके आ, सवाल से जो एक और बात सूझी और जिस पर मणिंद्र भी टिप्पणी करें, मुझे लगता है कि ये एक बार फिर से वो समय है जबकि जिस नेहरूवियन मॉडल को इन दिनों तमाम जगह गरियाया जा रहा है, उस पर ज़रा पुनर्विचार करने का समय है कि उस तरह का ठेठ स्टेट कंट्रोल्ड कम्युनिज्म भी नहीं चलेगा और एकदम फ्री फ्लोइंग कैपिटलिज्म भी नहीं चलेगा। एक तीसरा रास्ता, या डेनमार्क मॉडल, वेलफेयर स्टेट, और वेलफेयर स्टेट मिक्स्ड इकोनॉमी के बिना संभव नहीं है।
द डेनमार्क मॉडल
और वही नेहरूवियन मॉडल था। गांधी जी से प्रेरणा लेकर अपने ढंग से, जैसे हम नेहरूवियन मॉडल कहते हैं, वो बेसिकली कैपिटलिज्म और सोशलिज्म के बीच का एक मिक्स्ड इकोनॉमी का मॉडल था, और जिसके बारे में कहा ही गया, और आज कुछ लोग फिर से कह रहे हैं कि उसमें दोनों की बुराइयां थी, भलाइयां एक की भी नहीं थी। आपकी क्या टिप्पणी है?
मुझे लगता है कि आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि ये समय है भारत के लिए भी एक ख़ास तरीके से अपने प्रयोग को वर्ल्ड में दिखाने का कि हमारे पास एक नया प्रयोग है जो हम दिखा सकते हैं। लेकिन मैं आपकी बात से सहमत हूँ कि इस तरह के जो टेक्स्ट हैं ये शायद कैपिटलिज्म को पेरीफेरी से एनालाइज करते हैं। फिर भी एक बात कहूँगा, देखने की बात यह है कि यही शख्स पिछले इतने दिनों 20 सालों में अब कैपिटलिज्म के क्राइसिस को डीपर तरीके से समझ रहा है, और कई जो इन, इनसाइडर्स इनसाइट्स हैं जो शायद हम लोग बाहर से नहीं समझ पा रहे हों, जिसको डेविड हार्वी भी शायद नहीं समझ पा रहे हैं, वो ये एक्सपोज कर रहे हैं। इस मायने में ये किताब बहुत
और इसमें इसमें एक चीज़ और है, फुकुयामा की ही अगर बात करें तो फुकुयामा बाकायदा रीगान के सलाहकारों में से थे और नियो कंजर्वेटिव कहलाते थे।
2006 तक वो जॉर्ज बुश के समर्थक थे, उसके बाद उन्होंने अपने आप को डिस्टेंस करना शुरू किया और 2008 के चुनावों में उन्होंने जॉर्ज बुश का विरोध किया, पब्लिकली किया, लेख लिखा कि why I will not vote for Bush.
बिल्कुल।
तो वो जो बात मणिंद्र कह रहे हैं कि ये क्राइसिस जो है इन लोगों को भी इधर से उधर जाने के लिए व्यवस्था कर रही है, एक शिफ्टिंग उसमें मौजूद है। अगला सवाल पूछने के लिए प्रोफेसर ममता मुक्ता, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की प्रोफेसर हैं आप, और अगला सवाल आप पूछेंगे।
फुकुयामा जी ने जो बात की है, उन्होंने कहा है कि एक आदर्श समाज की स्थापना के लिए जहाँ कानून के शासन के होने की बात की है, उसके साथ ही साथ उत्तरदायित्व और राजनीतिक सत्ता, उसमें सामंजस्य किस तरह से हो, संतुलन किस तरह से हो, उसकी बात की है। तो मुझे लगता है कि जो फुकुयामा के जो ये विश्लेषण है वो इस किस तरह से हम इन तीनों में सामंजस्य स्थापित कर पाएँ, वो भारत में भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। वो विश्लेषण भारत में किस हद तक प्रासंगिक है?
मुझे लगता है कि बहुत प्रासंगिक है, क्योंकि भारत में जो अकाउंटेबिलिटी का मामला है इसके ऊपर सारा कुछ टिका हुआ है। और जो दो बातें वो कहते हैं कि दो कारणों से क्राइसिस इमर्ज कर रहा है, एक कारण तो ये है कि इंस्टीट्यूशंस अपने को ट्रांसफॉर्म नहीं कर पा रहा है, दूसरा कारण ये है कि लोग अपने ही लोगों को सत्ता में लाने की कोशिश कर रहे हैं। इन दो चीज़ों से निकलने की बहुत ज़रूरत है, एग्जैक्ट पैट्रिमोनियलिज्म, उससे निकलने की बहुत ज़रूरत है।
पैट्रिमोनियलिज्म, पैट्रिमोनियलिज्म
और इसलिए मुझे लगता है कि भारत के लिए ये, चाहे आप साम्यवाद की बात करें, समाजवाद की बात करें, पूंजीवाद की बात करें, ये तो कोर मिनिमम है कलेक्टिव गवर्नेंस का, कि आप इतना तो मान के चलें कि एक स्टेट है, एक रूल ऑफ लॉ है।
नहीं, लेकिन हमारे यहाँ अकाउंटेबिलिटी की हालत तो बहुत ही खराब, यानी फुकुयामा अगर भारत का करीब से अध्ययन करें तो मुझे लगता है कि कम से कम अकाउंटेबिलिटी और रूल ऑफ के रूल ऑफ लॉ के सवाल पर उनकी सारी एनालिसिस और मेथड धरी रह जाएगी, वो लगभग पगला जाएगी।
बहुत ख़राब हालत, पगला जाएंगे। <laughs> तो इसलिए बिल्कुल।
हमारे समाज में तो अकाउंटेबिलिटी की और रूल ऑफ लॉ की जो हालत है,
और स्टेट सेक्टर के अंदर जो लोग जा रहे हैं वो स्टेट को कैसे देख रहे हैं, बड़े पैमाने पे एक प्लंडरिंग का भी आ, आ, मामला बनता है कि स्टेट के रिसोर्सेज को लोग प्राइवेट में जमा कर रहे हैं, ट्रांसफ़र कर रहे हैं।
कन्वर्ट ट्रांसफर कर,
ये पहले लोग लिखा करते थे कि थर्ड वर्ल्ड स्टेट में ये बहुत ज़्यादा हो रहा है, अभी मुझे लगता है उसकी गति और भी बढ़ गई है। जो जो ब्लैक मनी का विस्तार हुआ है
और ये इसलिए और भी चिंताजनक है कि हमारे यहाँ फुकुयामा की पैरामीटर्स में बात करें तो प्रॉस्पेरिटी बढ़ रही है, प्रॉस्पेरिटी के साथ अकाउंटेबिलिटी का ना बढ़ना बहुत खतरनाक है।
बहुत खतरनाक हो सकता है।
अगला सवाल प्रोफेसर संजीव कुमार महाजन, आप भी पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के प्रोफेसर हैं महाजन साहब।
मेरा सवाल प्रोफेसर ममता मोक्टा से मिलता जुलता है। जो डेनमार्क मॉडल की हम बात करते हैं, I think जो डेनमार्क मॉडल आज की डेट में हिंदू पूरे भारत क्या पूरे विश्व में जो उसको माना जा रहा है, क्योंकि गुड गवर्नेंस के सुशासन की वजह से ज़्यादा है। उस सुशासन की वजह से जहाँ पे अभी हम रूल ऑफ लॉ की बात कर रहे हैं, पार्टिसिपेशन की बात कर रहे हैं, क्या हिंदुस्तान के संदर्भ में इसको हम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं जहाँ पे रिसोर्सेज आपके लिमिटेड हैं और जो रिसोर्सेज हमारे पास हैं वो वेलफेयर स्टेट कॉन्सेप्ट की तरफ ना जाते हुए, इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से ना जाते हुए कुछ सीमित लोगों के हाथ में रह रहे हैं। और दूसरी तरफ हम पॉपुलेशन की बात करते हैं, जनसंख्या इतनी बड़ी है, रिसोर्सेज कम है, गुड गवर्नेंस है नहीं हमारे पास, क्योंकि वहाँ पे इम्प्लीमेंटेशन जो है और उसके ऊपर अकाउंटेबिलिटी जो है, उस संदर्भ में क्या ये डेनमार्क मॉडल हमारे लिए
मुझे लगता है डेनमार्क मॉडल में हमें गांधी को साथ में जोड़ना पड़ेगा कि हमारा कंजम्पशन पैटर्न हमें चेंज करना पड़ेगा।
अच्छा, मैं मैं इस बात से भी सहमत नहीं हूँ महाजन साहब की कि हमारे यहाँ रिसोर्सेज कम है।
हाँ बिल्कुल,
रिसोर्सेज को देखने का तरीका क्या है इस पर निर्भर करता है और उनका उपयोग। नहीं नहीं, देखिए रिसोर्सेज अब जैसे मान लीजिए कि आप आ, इनको पत्थर और लकड़ी जैसे ही रिसोर्स को ले लीजिए। अब अगर आपको को केवल फैंसी फ्लैट बनाने हैं और वो फैंसी फ्लैट समाज के नवधनाढ्य वर्ग के लिए बनाने हैं, तो उस पर तो गांधी जी का वो वाक्य मुझे बार बार याद आता है कि there is enough for everyone's need and there is not enough for one's.
नहीं, मेरा रिसोर्सेज से यहाँ मतलब था बेसिक नीड से,
तो वो एनीवे
क्योंकि जैसे अमेरिकन अमेरिकन सोसाइटी का जो कल्चर है वो जितना खाते हैं उससे ज़्यादा बर्बाद करते हैं,
बेसिक नीड से।
वेस्ट कल्चर।
वेस्ट कल्चर है वो। हमारे कल्चर में हम कभी भी खाना छोड़ते नहीं थे अपनी थालियों में। अब ये जो नया नया धनी धनाढ्य वर्ग पैदा हुआ है, आप देखिए कितना खाना हम बर्बाद कर रहे हैं। तो उस तरीके से रिसोर्सेज के हमारे पास बहुत कमी हो गई जी।
अगले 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 उस पर चलते हैं। अब professor Kamal Manohar Sharma, public political science के प्रोफेसर हैं आप। जी शर्मा जी।
मेरा प्रश्न है कि ये फुकुयामा जो हैं, इन्होंने एक तर्क दिया है अपनी किताब में कि तकनीक के विस्तार से, तकनीक के विस्तार से मानव की अवधारणा समाप्त हो सकती है।
हम्म हम्म।
मैं इससे सहमत नहीं हूँ, क्योंकि मानव की अवधारणा, क्योंकि मानव विवेकशील प्राणी है और जब विवेक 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 है इंसान के पास तो मानव की अवधारणा समाप्त नहीं हो सकती। इसके बारे में आप क्या कहना?
इसीलिए हम फुकुयामा की आवाज़ को विवेक की आवाज़ कह सकते हैं। विवेकशील प्राणी है मानव, और वो अवधारणा तकनीक की वजह से मनुष्य खत्म नहीं होगा तो तभी खत्म नहीं होगा जब कोई उसे याद दिलाता रहे कि यार तकनीक के पीछे इतने मत पड़ो कि कुत्ते बन जाओ। <laughs> इस लिहाज से वो लास्ट मैन वाला फ्रेज बहुत महत्वपूर्ण है।
और मुझे लगता है कि फुकुयामा ने ही अपने पोजीशन को रिवाइज किया है इस किताब, जब वो इंट्रिंसिक बातें कह रहे हैं कि कुछ चीज़ें इंट्रिंसिक है हमारे, जैसे कहते हैं प्रेम, दुख, दया, ये सब इंट्रिंसिक है, ये तो बुद्धिस्ट ट्रस्ट की बात करते
हाँ, इस किताब में रिवाइज वो ट्रस्ट ट्रस्ट से वो ट्रस्ट से आगे बढ़ी हुई बात है।
उसी बात पे वो कहीं ना कहीं इस तर्क के ऊपर सेल्फ सेल्फ कंट्राडिक्टरी हो गए हैं,
हाँ
तो ये बदल रहे हैं। मुझे तो 20 साल में उन्होंने यात्रा की है, उस यात्रा को हमें अप्रिसिएट
हाँ, अब
सेल्फ
करना चाहिए।
अब मणिंद्र हम अगला अगला सवाल लेंगे।
कंट्राडिक्शन है इसमें।
प्रोफेसर हरीश ठाकुर।
मैं मेरे पास दो सवाल हैं आपके लिए। एक तो मैं चाहूँगा कि देरिदा का जो क्रिटिसिज्म था एंड ऑफ थीसिस का, उसके बारे में थोड़ा सा आज की डेट में वो क्रिटिसिज्म कितना प्रासंगिक है, और दूसरा कहीं इस लेटेस्ट वॉल्यूम में फुकुयामा ने प्रेशर ग्रुप Politics की भी बात की है।
किसकी?
प्रेशर ग्रुप्स की बात की है और अमेरिका में ये कहा है कि pressure
हाँ हाँ
Interest group and
groups are disproportionately influencing the functioning of government.
हाँ, lobbies and pressure groups.
तो ये क्योंकि पब्लिक इंटरेस्ट को रिप्रेजेंटेशन का जो सबसे स्ट्रॉन्ग एक मीन है that is pressure group politics, उस पर मैं थोड़ा सा आपसे जानना चाहूँगा कि ये कितना एडवर्सली इफेक्ट कर रहा है।
मेरे तो दरिदा जब बात कर रहे हैं फुकुयामा की पहली किताब के बारे में, एंड ऑफ हिस्ट्री के बारे में, तो बिल्कुल सही कह रहे हैं कि उस किताब से ऐसा लग रहा है कि वो जस्टिफाई करना चाह रहे हैं लिबरल डेमोक्रेसी को और कह रहे हैं कि अब आखिरी सिस्टम है, अब कुछ और खोजने की भी ज़रूरत नहीं है।
असल में मणिंद्र, सॉरी बीच में रोक रहा हूँ, उस किताब के संदर्भ को अगर देखें, उस समय बात हो रही थी एंड ऑफ कोल्ड वॉर की।
And end of ideology.
Fukuyama का उत्साह इस बात में झलकता है उस समय पूंजीवाद के प्रति कि उन्होंने कहा कि नहीं, end of world, end of cold war नहीं है, ये एंड ऑफ हिस्ट्री है। कोल्ड वॉर ही खत्म नहीं हुआ, इतिहास की यात्रा खत्म हो गई। तो वो तो बहुत उत्साह में लिखी गई किताब है, लेकिन उस उत्साह का इन किताबों में कहीं तो पता नहीं लगता। ये किताब उत्साह के साथ नहीं बल्कि चिंता के साथ लिखी गई किताब, इसीलिए इस कार्यक्रम में हम उस किताब पर चर्चा नहीं कर रहे, इस पर कर रहे हैं, क्योंकि ये यथार्थ के ज़्यादा निकट है।
हाँ, उस उत्साह की हवा निकल गई है इसमें।
और बीच में वो फुकुयामा ट्रस्ट लिख चुके हैं, उसके बाद एक और किताब लिख चुके हैं, मुझे ध्यान नहीं आ रहा, जिसमें वो उत्साह कम होता उनका दिख रहा है कि जहां उनको सोवियत संघ के विघटन में केवल शीत युद्ध का नहीं बल्कि इतिहास का अंत या इतिहास के लक्ष्य की प्राप्ति नजर आ रही थी, उससे स्थितियां बहुत बदली।
और दूसरी बात जो आपने कही, जो लॉबिंग की बात, मुझे लगता है कि लॉबिंग का मामला काफ़ी गंभीर है, क्योंकि लॉबिंग में बहुत पैसा लेजिटिमेट तरीके से अमेरिका में, अभी हिंदुस्तान में इतना लेजिटिमेट नहीं हुआ है, अमेरिका में बड़े लेजिटिमेट तरीके से खर्च करते हैं और वो फिर कानून को बिल्कुल तोड़ मरोड़ के सिर्फ उन लोगों के लिए बनाते हैं जो जिनका इंटरेस्ट इन्वॉल्व हो। लॉबिंग का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि आप जाकर उनको कन्विंस करने की कोशिश करें, बल्कि इस लॉबिंग में पैसा भी इन्वॉल्व होता
अरे भाई, तो ऑस्कर में, ऑस्कर में लॉबिंग होती है, ऑस्कर नॉमिनेशन, हाँ ऑस्कर में लॉबिंग होती है, उसमें पैसा खर्च करते हैं।
है। हाँ, ऑस्कर में लॉबिंग होती है। हाँ, बिल्कुल, और उसको जस्टिफाई करते हैं वो लोग कि लॉबिंग जस्टिफाइड है। ये खतरनाक ट्रेंड है, क्योंकि इससे पब्लिक पॉलिसी जो बनेगी वो प्रो पीपल होंगी, इसकी कोई गारंटी नहीं, बल्कि प्रो सिस्टम भी कई बार नहीं बनेगी वो।
मेरा नाम विजेंद्र मेहरा है, मैं शोधार्थी हूँ, सामाजिक कार्यकर्ता भी हूँ। मैं आपकी जो आपने बात कही है वहीं से अपनी बात को उठा रहा हूँ। आपने कहा कि फुकुयामा ने जो किताबें लिखी हैं उत्साह में लिखी हैं पहले कुछ, और अब इस स्टेज तक वो आए हैं। मेरा कहना ये है कि फुकुयामा की जो चर्चा शुरू हुई उन्नीस सौ बानवे से हुई मुख्यतः, और वो भी एक ऐसा समय था जब समाजवाद का पराभव हुआ था। तो मेरा ये कहना है कि जानबूझकर साम्राज्यवाद के द्वारा प्रायोजित राजनीति शास्त्री हैं वो, अर्थ, अर्थशास्त्री हैं या राजनीति शास्त्री हैं, और आज भी जब दो हज़ार आठ का इतना बड़ा संकट दुनिया में आया है उसके बाद इन्होंने ये किताब लिखी है। और जान एक अंत में एक बात कि जानबूझकर वो उस डिबेट को जो अमेरिकन साम्राज्यवाद के खिलाफ लोगों का आक्रोश पनपा उसको यूरोप, यूरोपियन मॉडल की ओर मोड़ रहे हैं।
नहीं ठीक है, ये नहीं नहीं ये आपका सवाल नहीं है, टिप्पणी है, ठीक है, ठीक है। तो ये, ये एक टिप्पणी है कि फुकुयामा जो है वो क्या स्पॉन्सर्ड, स्पॉन्सर्ड political scientist है, ठीक है, ये आपकी टिप्पणी अच्छी है, सही है। और कोई सवाल? जी।
सर मेरा नाम रोहित कुमार है और मैं एक शोधार्थी हूँ हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में।
जो फुकुयामा ने बुक लिखी पहली end of history and the last man, उसके बाद एक उनकी बुक आई ट्रस्ट, और उसके बाद आफ्टर the neocons book आई, तो उन पर एक टैग लगा दिया गया कि he is a neo conservative. तो जो नई बुक है, जो एक the origin of political order, उस बुक का एक विस्तृत रूप बोल सकते हैं political order and political decay, जिसमें एक चैप्टर उन्होंने लिखा था।
सवाल क्या है आपका भैया, सवाल बताओ।
सर, क्या जो आज फुकुयामा क्लाइंटलिज्म, रिपैट्रिमोनियलाइजेशन, लॉबिंग, जिसको लेजिटिमेट करप्शन भी बोल रहे हैं, तो क्या जब वो लिबरल डेमोक्रेसी को क्रिटिसाइज कर रहे हैं तो उनसे ये टैग हटा दिया जाना चाहिए कि he is not now neo conservative?
नहीं, अब नियोकॉन तो उनको अब कैसे आप कह सकते हैं जबकि वो घोषित रूप से उससे हट रहे हैं, उस पोजीशन से पॉलिटिकली और इकोनॉमिक थिंकिंग में दोनों में शिफ्ट कर रहे हैं। अब तो मेरे ख्याल से उनको नियो लिबरल कहा जाना चाहिए नियोकॉन की जगह। <laughs> एनीवे, अगला सवाल।
सर मेरा नाम अजय है और मैं political science में पीएचडी कर रहा हूँ। मेरा प्रश्न ये है सर कि आपने जो बात की डेनमार्क मॉडल की और आपने नेहरू मॉडल की भी बात की, क्या आज नेहरू मॉडल जो नेहरू नेहरून जो डेमोक्रेटिक सोशलिज्म है, क्या वो आज इंडिया के लिए रेलिवेंट है, जबकि कुछ एक लोगों के द्वारा कोशिशें की जा रही हैं कि नेहरू को भुला दिया जाए?
नहीं, वो अपने कोशिशें करें, करते रहें, लेकिन मुझे लगता है कि रिलेवेंट है। मैं इसका यही उत्तर दे सकता हूँ। मणिंद्र, आप कुछ कहना चाहिए?
मुझे लगता है कि ये अभी भी रेलिवेंट इसलिए है कि हिंदुस्तान में जो नया मॉडल लाया गया है, ये मॉडल जो है इसने गरीबी बहुत बड़े पैमाने पे पैदा की है, अमीरी भी बहुत पैदा की है कुछ लोगों के लिए, लेकिन बड़े पैमाने पे लोगों के लिए जीना मुश्किल कर दिया है। नेहरूवियन मॉडल में एक जगह बनी थी लोगों के लिए, इसलिए अभी लोग दोबारा से उसके बारे में सोचने लगे हैं। इनफैक्ट यही लोग जो लोग नियो लिबरल को इतना जस्टिफाई करते थे, अब दोबारा से ये कहने लगे हैं कि हमें उससे बाहर हटने की ज़रूरत है।
भाई मनरेगा का जो तर्क है, मनरेगा केवल डोल आउट स्कीम नहीं है, अब ये मान लिया गया है।
मनरेगा बिल्कुल बिल्कुल
मनरेगा ने समाज में कुछ और किया है, केवल डोल नहीं किया है।
बहुत।
एनीवे, और, और कोई सवाल?
आ, सर मेरा नाम राकेश है, हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी का शोधार्थी हूँ मैं। आ, सर मेरा प्रश्न है, फुकुयामा ने इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन की बात की है, to what extent economic transformation is held for political decay? My mean to say that economic transformation,
Hindi में बोले, Hindi में पूछे सवाल तो बेहतर रहेगा।
इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन उसके लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं ठहराया जाना चाहिए कि उस पर पॉलिटिकल डीके हुआ है कम्प्लीटली, उसने लोगों का जीवन स्तर भी बढ़ाया है, तो किस हद तक जिम्मेदार?
मुझे लगता है कि एक्चुअली वो ऐसा कह नहीं रहे हैं, वही मेरा क्रिटिक है उनका कि वो कह रहे हैं कि जो पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस का इमरजेंस और डिके है उसका संबंध संस्कृति से तो है लेकिन इकोनॉमी से नहीं है। ये वो देख नहीं पा रहे हैं कि इंस्टीट्यूशंस का इमरजेंस और डिके दोनों ही पॉलिटिकल इकोनॉमी का पार्ट है,
बल्कि वो इंडस्ट्रियलाइजेशन को लोकतंत्र के लिए जिम्मेवार ठहराते हैं, जो कि सही है, लेकिन इंडस्ट्रियलाइजेशन ही अंततः टेक्नोलॉजी के लिए भी जिम्मेवार, और जिससे उनको चिंता है कि मनुष्य वो अपनी मनुष्यता खो बैठेगा।
जिम्मेदार होता।
तो इंट्रिंसिक कंट्राडिक्शंस हैं उनके तर्क।
उनके तर्कों में इंट्रिंसिक कॉन्ट्रडिक्शन ये है।
हाँ, अगला सवाल।
नमस्कार सर, मेरा नाम नीलम है और मैं यहीं की शोधार्थी हूँ एचपी यूनिवर्सिटी की। मेरा क्वेश्चन फुकुयामा से तो नहीं ज़्यादा मिलता जुलता है, पर फिर भी मैं ये पूछना चाहूँगी कि जैसे हमने धर्म और लोकतंत्र की यहाँ पे बात की, सर ने भी बताया कि यूरोपियन का अपना एक मॉडल है, उन्होंने जो प्रजातंत्र अपनाया है, डेमोक्रेसी अपनाई है, अपने बल पे अपनाई है, अपने अधिकारों का खुद त्याग किया है। तो इंडिया के कंसेप्ट में हम अगर लें तो कि यहाँ की डेमोक्रेसी क्या अपने आप अपनाई गई है, किस हद तक डेमोक्रेसी जो है वो ग्रास रूट लेवल पर काम कर रही है?
फुकुयामा इस बारे में बड़ा इंसाइटफुल बात कहते हैं। वो कहते हैं कि जो पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस है, डेमोक्रेसी जैसे इंस्टीट्यूशंस भी हैं, ये कई बार ह्यूमन बीइंग्स किसी खास जगह पे बनाता तो है, लेकिन जब लोगों को अच्छा लगे तो वो ट्रैवल भी करता है और ये ट्रैवल करना उचित भी है। तो ये सवाल बहुत महत्वपूर्ण नहीं है कि हमने उसको बनाया है कि नहीं बनाया है, महत्वपूर्ण ये है कि हमारे तार्किक कसौटी पे जो हमारे अपने पॉलिटिकल गवर्नेंस का ये मॉडल है, ये सही है कि नहीं है। तो डेमोक्रेसी इसके रूट में चला गया है और तभी दुनिया भर के लोग ये मान रहे हैं कि दुनिया का एक सबसे वाइब्रेंट डेमोक्रेसी में से एक हिंदुस्तान का डेमोक्रेसी है।
और ये बात केवल संस्थाओं पर नहीं, विचारों पर भी लागू होती है। यानी इस समय अमेरिका में और पश्चिमी यूरोप में दलाई लामा अत्यंत लोकप्रिय हैं, तो बौद्ध धर्म का आविष्कार यूरोप ने तो नहीं किया है, और दलाई लामा की संस्था का भी आविष्कार यूरोप ने नहीं किया है, लेकिन दलाई लामा बहुत लोकप्रिय है, बौद्ध धर्म बहुत लोकप्रिय है, हिंदू धर्म के कई पहलू बहुत लोकप्रिय हैं, इस्लाम बहुत लोकप्रिय हो रहा है। तो मणिंद्र बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि ये महत्वपूर्ण नहीं है कि चीज़ कहाँ से आई है, महत्वपूर्ण यह है कि आपकी किसी ज़रूरत को वो पूरा किस तरह और किस हद तक कर रही है। ये चाहे भारत हो, चाहे अफ्रीका हो, चाहे अमेरिका हो, ये बात हर जगह लागू होती है। अगला सवाल।
सर, भारत के संदर्भ में जो एनजीओज है, क्या उनका रोल आज डिक्लाइन हो रहा है?
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा सवाल।
Are they are strengthening Indian democracy और they are the reason of lobbyism which is the basic core of Fukuyama's in context of political decay?
NGOs पर इस किताब में हम लोगों ने उतनी चर्चा नहीं की, लेकिन जब वो वीटोक्रेसी कह रहे हैं अमेरिकन डेमोक्रेसी को और आउटसोर्सिंग की बात कर रहे हैं, तो वो एनजीओज के प्रति काफ़ी बिटर हैं। और ये दीप ने बहुत अच्छा सवाल पूछा है, इस पर आप थोड़ा, क्योंकि आपको भारत के भी एनजीओज का काफ़ी अता पता है तो
मुझे लगता है कि जो एनजीओ का नव उदय हुआ है, नवोदय हुआ है, वो अमेरिका में रीगन और इंग्लैंड में थैचर की जब इकोनॉमिक पॉलिसी चली तो स्टेट ने विड्रॉ करना शुरू किया और वो रिस्पॉन्सिबिलिटी वो एनजीओ को देना उन्होंने शुरू किया और उसका कारण ये था कि वो चाहते थे कि स्टेट के ऊपर खर्च कम किया जाए। और फिर वो एक पूरा पॉलिटिकल इकोनॉमी उसका बना जिसमें लॉबिंग और तमाम चीज़ें होने लगी और एनजीओज इंटरनली अनडेमोक्रेटिक हैं, एक्सटर्नली डेमोक्रेटिक हैं।
नहीं नहीं, उसमें एक चीज़ और भी है मणिंद्र, घटिया से घटिया राजनेता, घटिया से घटिया, अंततः जनता के प्रति उत्तरदायी है।
उसे चार साल बाद, पाँच साल बाद जाके वोट मांगना है। अगर मैं एक एनजीओ चलाता हूं तो मैं अपनी फंडिंग एजेंसी के प्रति उत्तरदायी हूं। मैं उन लोगों के प्रति कतई उत्तरदायी नहीं हूं जिनके बीच में कोट अनकोट में कल्याण का, जन कल्याण का काम कर रहा हूं। मेरा एजेंडा भी वो लोग तय नहीं करते हैं, मेरा एजेंडा भी मेरी फंडिंग एजेंसी तय करती है, उत्तरदायित्व भी उन्हीं के प्रति है। फिर से दोहराता हूँ, घटिया से घटिया राजनेता अंततः हमारे सिस्टम में, भारतीय सिस्टम में किसी ना किसी रूप में जनता के प्रति उत्तरदायी है, एनजीओ नहीं है। इसलिए आपने बहुत सही बात कही। एक और बात इसमें हम जोड़ें, और ख़ास करके भारत में ये पिछले कई सालों से रहा है और पिछले दस बारह साल से ज़्यादा, सरकारी संस्थाओं को बदनाम करने का और कमज़ोर करने का निरंतर प्रयत्न, चाहे वो सरकारी संस्था मान लीजिए कोई सरकारी विभाग हो, चाहे यूनिवर्सिटी हो, उन पर हमले, उनको कमज़ोर करने का प्रयत्न, ऐसी हालत कर देना कि अच्छे स्कॉलर्स और स्टूडेंट्स छोड़ छोड़ के प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में चले जाएं, ये सब उससे जाके जुड़ता है और ये निश्चित रूप से लोकतंत्र के लिए खतरनाक है। अगला सवाल।
सर मेरा नाम राजेंद्र कुमार है। सर मेरा क्वेश्चन है कि फुकुयामा ने जो भारत का विश्लेषण किया है वो किस स्तर तक उचित है? क्या वो सही तरीके से विश्लेषण कर पाए भारत का जितना आप कर सकते हैं?
नहीं, नहीं, हम तो कर ही सकते हैं, लेकिन फुकुयामा ने भी जो किया है वो सर्वथा अनुचित नहीं है। <laughs> मणिंद्र,
मुझे लगता है भारत के विश्लेषण को हमें उनके भारतीय, भारत के एक्सपर्ट होने की तरह नहीं देखना चाहिए।
वो है भी नहीं, वो दावा भी नहीं कर रहे हैं, वो दावा भी नहीं कर रहे हैं
वो है भी नहीं, वो दावा नहीं करते हैं। उनके भारत के विश्लेषण को इस संदर्भ में देखना, जो मैंने पहली बात कही थी कि एक बड़े फलक पे जब वो देखते हैं तो क्या निकल के आता है, और उस संदर्भ में जो बातें उन्होंने भारत के बारे में कही हैं वो इंसाइटफुल हैं।
कि उनकी चिंता, उनकी चिंता ये है कि जो जिसको वो एंड ऑफ हिस्ट्री मानते हैं ना, लिबरल डेमोक्रेसी, उसका पतन हो रहा है, उसमें कई समस्याएं उत्पन्न हो रही हैं, डिके हो रहा है, उसको समझा जाए कि ये डिके क्यों हो रहा है। उसको समझने के लिए जैसे मणिंद्र कह रहे हैं कि उन्होंने एक व्यापक फलक लिया जो बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस बात को हम लोगों को जानना चाहिए कि अगर आप शिमला का भी इतिहास लिखें या शिमला के किसी गांव का इतिहास लिखें तो वो अंततः यूनिवर्सल हिस्ट्री का हिस्सा है। शिमला जो है कोई तीन लोक से मथुरा न्यारी नहीं है, तीन लोक से मथुरा न्यारी भी इतिहास में यूनिवर्सल हिस्ट्री का ही हिस्सा है। तो फुकुयामा ने फलक के तौर पर चीन, भारत और इस्लामिक दुनिया, क्योंकि इनके बारे में वो मानते हैं कि यार रूल ऑफ लॉ या स्टेट किसी ना किसी रूप में विकसित हुआ, उसकी तुलना उन्होंने पश्चिमी यूरोप से की है। इसलिए भारत संबंधी उनका विश्लेषण मनिंद्र बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि इसके बावजूद इंसाइटफुल है, इंसाइट्स उनकी महत्वपूर्ण है और वो हमारे लिए रेलेवेंट है। भारत होने, भारतीय होने के नाते भी और भारतीय इतिहास और संस्कृति के विद्यार्थी होने के नाते भी। In that sense those insights are really important for us.
अगला सवाल।
Myself Lata Mahajan और I am student of history. Sir my question is, आपने बोला कि राष्ट्रवाद जहर, और आपने बोला कि थर्ड थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ के लिए राष्ट्रवाद अति राष्ट्रवाद घातक है। कैसे सर, मुझे समझ नहीं आई ये चीज़।
एक तो ये राष्ट्रवाद को राष्ट्रवाद को जहर ना उन्होंने कहा ना मैंने कहा, फुकुयामा ने कहा।
और अति राष्ट्रवाद को आपने बोला कि वो घातक है।
अपना देश इस समय ऐसा मतलब वो भावनाओं से घिरा हुआ है, मतलब भगवान ही जाने कि कब किसकी भावना आहत हो जाए, और उसके बाद मालूम पड़ा कि मैं और मणिंद्र आहत हो गए। तो इसलिए हम लोगों की सुरक्षा के लिए ज़रूरी है कि मैं ये स्पष्ट कर दूं कि ना तो मणिंद्र ने ना मैंने राष्ट्रवाद को जहर कहा है, फुकुयामा ने कहा है। या फुकुयामा का जो कोई बिगाड़ना चाहे बिगाड़ ले जाके। दूसरी बात यह है कि हम ये मानते हैं, मणिंद्र भी मानते हैं कि भारत जैसे कॉलोनियल समाजों में जो कॉलोनियल रहे हैं कभी, जिन पर उपनिवेशिक शासन रहा है, राष्ट्रवाद की एक बड़ी पॉजिटिव भूमिका है, रही है। मणिंद्र को ये लगता है, अब मणिंद्र आगे बोलेंगे, कि अब वो पॉजिटिव भूमिका भी उतनी महत्वपूर्ण नहीं रह गई है। अपनी बात स्पष्ट कर दीजिए आप।
हाँ, मुझे लगता है कि मैं कतई ये नहीं कह रहा हूँ कि राष्ट्रवाद हमारे लिए महत्वपूर्ण नहीं है। मैं कह रहा हूँ जो अति राष्ट्रवाद होता है, जब अति राष्ट्रवाद होता है तो हम क्या करते हैं, अपने लिए एक एनिमी क्रिएट करते हैं, एक फॉल्स एनिमी क्रिएट करते हैं। फिर हम उसको मारने के लिए, अपने तमाम क्राइसिस के लिए उस फॉल्स एनिमी को रिस्पॉन्सिबल बनाते हैं कि वो मेरे लिए जिम्मेदार है। और वो एक खतरनाक स्थिति हो सकती है, ख़ास तौर पे तब जब हम डीप क्राइसिस में जाएं। यदि हमारा संकट जैसे ही गहराता जाए,
और खास करके तब जबकि आप इंटरनल एनिमी भी साथ साथ क्रिएट
साथ साथ क्रिएट कर रहे हों, तो वैसे में आ, मुझे लगता है कि इससे इन देशों के लिए खतरा हो सकता है, जिसकी तरफ संकेत उन्होंने बहुत स्पष्ट तौर पे किया है, और वो केवल दूसरे संदर्भ में किया है, लेकिन थर्ड वर्ल्ड के संदर्भ में ये बात लागू होती है। और ये खतरा इसलिए भी है।
मणिंद्र, अब मुझे रोकना पड़ेगा आपको क्योंकि इस माध्यम की ये सीमा है।
ए, एक मैं आखिरी चीज़ कह दूं क्या?
हाँ कहिए।
आखिरी चीज़ मैं ये कहना चाह रहा हूँ जो महत्वपूर्ण है, मुझे लगता है कि आखिरी बात वो कहते हैं अपने आखिरी दो, दो पन्नों में कि शायद जो बदलाव अभी हो रहा है सब जगह, ये संकेत है बड़े बदलाव का। क्या ये क्या ये माइनर रिफॉर्म से ठीक हो जाएगा या बड़ा बदलाव होगा, ये सवाल वो खोलकर हम लोगों के लिए छोड़ देते हैं।
आपका बहुत धन्यवाद मणिंद्र, बहुत रोचक बातचीत रही आपके साथ, और आप सब लोगों का बहुत धन्यवाद। शिमला ने ना केवल हमें एक बहुत सुंदर और बहुत सुखद आतिथ्य दिया, बल्कि इतनी जोशीली और इतनी परसेप्टिव ऑडियंस के साथ बात करने का अवसर दिया। इसके लिए आप सब लोगों का बहुत धन्यवाद। मुझे उम्मीद है कि ये कार्यक्रम, ये एपिसोड भी आप लोगों को पसंद आएगा। इस पर आप अपनी राय हमारे Facebook page facebook dot com slash Rajya Sabha T V पर या हमारे ट्विटर हैंडल हैश टैग किताब on RSTV Rajya Sabha TV पर भेज सकते हैं।
और जो टिप्पणी इस किताब के बारे में आप करेंगे, उनमें जो टिप्पणी हमें सबसे अच्छी लगेगी उसे हम उस टिप्पणी को भेजने वाले व्यक्ति को कुछ उपहार दिया जाएगा और निश्चित रहिए कि उपहार में सिवाय किताबों के कुछ नहीं मिलेगा। <laughs> आप लोगों का बहुत धन्यवाद। अगले एपिसोड में फिर भेंट होगी किसी और बेहतरीन किताब पर, किसी और विद्वान और सार्थक संवादी के साथ। आपसे फिर अगले एपिसोड में मुलाकात होगी। धन्यवाद।